ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मिथुन नाशी वालू हो जाओ सावधान क्योंकि आपके साथ 30 अक्टूबर से 13 नवंबर यानिक इन 15 दिनों में कुछ ऐसा होने वाला है जिसे सुनकर आपके होस उड़ने वाले हैं जादोस्तू इन 15 दिनों में मुसीवत की माला आपके गले पड़ेगी चाहे कोई कितना भी जोर लगा ले किसी का बाप भी नहीं रोक सकेगा जा दोस्तो ऐसा इन 15 दिनों में आपके साथ क्या होगा जिसे सुनकर आपके होस उड़ने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को सुरू से लेकर अंतर तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें क्योंकि यह वीडियो आप सभी के लिए बहुती महत पपूर रहने वाली हैं दोस्तो वीडियो का कि शुरू करें सबसे पहला आपसे रिक्वेस्ट करते हैं इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट्स बोक्स में जैज सुर्यदेव अवश्य लिखें जिससे भगवान शुर्यदेव का अशिरवाद आपको शिद्यप्राप्त हो सकी चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए 30 अक्टूबर से 13 नवंबर यानिकि इन 15 दिनों का यह महत पपूर समय दोस्तो यह समय आप कड़ी महनत वे परिश्रम से सब कुछ हांसिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है बड़े बुजुर्गों का इश्ने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय व्यतित करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेगा समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजी की दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्य का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तो साथे साथ यह समय महमानों के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतित होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड सकता है परंतु फिर भी परिवारिक खुशी के आगे यह नगड ने रहेंगे युवा वर्ग अपने भविश्च सम्बंदी योजनाओं के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तो साथे साथ यह समय किसी सम्मेलन या फिर समारों में जाने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा तता सम्मान के साथ आपकी आव भगत भी रहेगी संतान, सम्मंदी, कार्रे जैसे विवा, नौकरी, आदी कार्रे की योजनाई भी इस समय सफल होंगी महमानों की आवा जाही भी इस समय रह सकती है दोस्तों साथि साथ यह समय उरजा, जोस और उमंग से आप पणी पून रहेंगे बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे के प्रकार के खर्चों का भी यह समय है परन्तु आप मैनेज कर लेंगे अपनों के साथ मनोरंजन में भी समय व्यतीत होगा दोस्तों साथि साथ यह समय परिवार के साथ हर सो लास के साथ व्यतीत होगा कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा कार्य कुसलता के दम पर आप वह उपलब्दी हासिल कर लेंगे जिसकी कभी आपने तमन्ना की थी दोस्तों साते साते ध्यान रखें कि इन सब किरिया कलापों के बीच आपका कोई महत पपूर्ण कार्रे भी छूट सकता है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना भी करना पड़ सकता है सबी गति विदियों में ध्यान केंदरित रखना आपके लिए अति आवशक है आर्थिक कशमकस भी रह सकती है कहीं वी धन, संबंदी, निवेस, सोच समझ कर ही आपको करना है क्योंकि पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेगा विद्यार्तियों को अपने प्रतियोगी परिक्षा संबंदी पड़ाही में अधिक ध्यान देने की आवशकता है दोस्तों साथे साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी आपको कहीं न कहीं रिक्तता का एहसास होगा और अगर मनन करेंगे तो इसकी वज़े कुछ भी नहीं रहेगी अपनी भावनाओं पर दिरोध वे नियंतर रखें क्योंकि इसके प्रवाब से कुछ संबंदी भी खराब हो सकते हैं परन्तु जल्द ही परिस्तितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अति आवशक हैं कोट केस संबंदीत मामलों में कुछ अर्चने भी आ सकती हैं रिस्तेदारों के साथ वेहवार करते समय आप सावधानी बढ़ते हैं आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती है जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है इसलिए आपको अपने गुसे वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यदिक भरोसा या विश्वास करना नुकसान दायक हो सकता है बहतर होगा कि आप अपने निर्णे ही सर्वोच रखें घर के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समान जस बना रहेगा प्रेम संबंदों में एक दूसरे की भवनाओं को शमजना अति आवश्चक है पती पतिनी के बीच कुछ इस समय नोकजों की भी संबभ है प्रसंग बदनामी वे अपयस का कारण बन सकते हैं इसलिए थोड़ा सावधान रहें साति सात कामकाज में चल रही सितिलता का प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें जीवन साती तथा बच्चों का पूर्ण सहयोग आपको प्राप्त होगा दोस्तों साति सात यह समय परिवारिक शुक्षांती बनी रहेगी शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियो में आप सहयोग दे पाएंगे घर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा विपरीत परिस्तितों के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव ना है प्रेम जीवन के दृष्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती मिला जुला साबित होने वाला है दोस्तों बात अगर आपके विवसाय और केरियर की करें तो यह समय नौकरी, शिक्षा और कारोबार में जादा मेहनत और परिश्रम की आवश्चकता है कार्य विस्तार संबंदी किसी भी योजना को कार्य रूप में पर्णित करने से पहले अच्छी तरह विचार विमर्स आप आवश्चा करें नौकरी पेशा व्यक्ती भी किसी भी ऐ प्रिश्चित व्यक्ती के साथ वहवार करते समय सावधानी बरतें कामकाज को आप पूरी गंभीरता वे संजिद्गी से लेंगे इस समय यह ध्यान रखना आवश्चक है कि कहीं आपके ट्रेड शीक्रेट्स लीक तो नहीं हो रहें पार्टनर्शिप संबंदी वेपारिक गतिविद्यों पर नजर रखें किसी प्रिकार का दोका हो सकता है दोस्तो साथी साथ यह समय कर छितर में कौन्टिटी के चक्कर में क्वालिटी के साथ किसी प्रिकार का समझोता आप ना करें कोई बड़ा ओर्डर आपके हाथ से निकल सकता है या फिर डील भी कैंसिल हो सकती है नोकरी पेशा लोगों के लिए नोकरी में बॉस वे अधिकारी आपके काम से काफी संतुष्ट रहेंगे पदोन्निती की भी संभव ना है नोकरी में मनुवांचित उपलब्दी मिलने के इस समय आसार है जिससे आपको खुसी का बहुत अनुभव होगा शाती सात मशीनरी नई तकनी की आदी का प्रियोग सफल रहेगा लंबित चल रहे कोट केस संबंदी मामलों के पूरा होने का समय आगया है शरकारी शेवारत व्यक्ती किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं दोस्तों साती सात यह समय व्यपार में नई पार्टियों तथा नई लोगों से व्यवशाइक संबंद इस्थापित करने से पहले सोच विचार आप अवश्य करें किसी की बातों में आकर आपका अहित भी हो सकता है नोकरी में से कर्मी आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान भर सकते हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान भी रहें दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय मौसमी बीमारियों से सतरक रहना आवश्षक है अपनी दिन्चरिया एक दम सुवेवस्थित रखें घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्थ संबंदी परिसानियां रह सकती हैं स्वास्थ संबंदी लापरवाही बिल्कुल आप ना बरतें दोस्तो साथि साथ यह समय स्वास्थ में छोटे मोटे उतार चड़ाव रहेंगे परन्तु थोड़ी सी सावधानी आपको स्वास्थ रखेगी यूँ तो स्वास्थ ठीक रहेगा लेकिन किसी पुरानी बीमारी के प्रती सचेत रहने की आपको अति आवश्थ रहता है दोस्तो साथि साथ आपको अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए नियमित योग और प्रणयाम का शहरा लेना होगा इससे आपका स्वास्थ बहुती अच्छा रहेगा